सल्मान खान ने अब पहली बार इस सीजन में वो काम किया है जो इससे पहले कभी नहीं किया सल्मान खान क्यों गए हैं घर के अंदर सल्मान खान ने घर के अंदर जाकर आखिरकार ऐसा क्या किया जिसे देखकर हर किसी के ओड़ गए हैं होश सल्वान खान ने क्यों करी है मुनावर और अविशेक को एक साथ बिठा कर बात क्या हुआ है ऐसा चलिए हम आपको बताएंगे टीवी धमाका पर लेकिन अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे आप जानते ही हैं कि यहाँ पर अब जिस तरीके से आज मीडिया घर के अंदर गई है वहीं दूसरी तरफ अब इस शो के टॉप टू हमें मिल चुके हैं और इन टॉप टू से एक बात तो तैह है कि किस तरीके से अब इन टॉप टू में से अभिशेक और मुनावर ये दो दावेदार जो हैं हमारे सामने आ रही हैं अब सल्मान खान ने मुनावर और अभिशेक इन दोनों से बात की है सल्मान खान ने इन दोनों से जानना चाहा है कि आखिरकार क्यों इनका दोस्ती का रिष्टा शुरू से नहीं दिखा अभिशेग से जानना चाहा है कि जब तुम बाहर जाकर आए तब से तुम्हारा बिहेव क्यों अलग है और मुनावर से ये जानना चाहा कि हाल फिलहाल में वो अभिशेग के साथ दोस्ती निबहता नजर आया है क्या ये उसके गेम का प्लान है तो अब हम आपको बता दे कि यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जो सवाल खड़े करती हैं जो इस बात को लेकर सवाल उठाती है कि आखिर क्या वाकई में यहाँ पर मुनावर और अभिशेग अच्छे दोस्त हैं या सिरफ इनका गेम प्लान है सलमान इन दोनों से ये भी जानना चाते थे कि अगर इन दोनों के अलावा इनको लगता है कि कोई विनर का दावेदार हो सकता है तो वो कौन है तो यहाँ इन दोनों ने ही साव कहा कि इनको लगता है कि इन दोनों के अलावा जो विनर का दावेदार है वो अंकिता है तो इस वार कुछ format में इतने changes किये गए हैं कि अब यहाँ पर आपको सलमान का घर के अंदर जाकर मुनावर और अभिशेक से बात करना और special suggestion लेना ये एक audience को surprise कर सकता है